समंदर को ठहरा देख ये ना सोचो कि उसमें रवानी नहीं है। हम उठेंगे जब भी उठेंगे तूफान बनकर, अभी हमने उठने की ठानी नहीं है, अभी हमने उठने की ठानी नहीं है। मेरे प्यारे बच्चों, ये पंक्ति आप लोगों के लिए है। अब वो समय आ चुका है उठने का, इसलिए अब अपने आलस को त्यागिए और अब उठ जाइए और अपनी तैयारी में लग जाइए। मित्रों, आप अच्छे से जानते हैं कि आज का दौर कंपटीशन का दौर है। इसमें आपको बहुत अच्छे से एक सिस्टमेटिक तरीका से और ईमानदारी से तैयारी करनी होती है, तब जा कर के हम अपनी मंजिल तक पहुंच पाते हैं। और यदि आप कोशिश नहीं करते हैं, आलस करते रह जाएंगे, सोचते रह जाएंगे, तो आपको पता है कि केवल सोचने मात्र से कार्य नहीं हुआ करते हैं। आपने संस्कृत में एक प्रसिद्ध श्लोक तो सुना होगा, उद्यमेन हि सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथैः, न हि सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति न मुखे मृगाः। साफ स्पष्ट कहा गया है कि बिना उद्यम के, बिना परिश्रम के, बिना कोशिश के कोई भी कार्य हो ही नहीं सकता। जिस तरह से शेर जंगल का राजा होता है, लेकिन उसको शिकार करने के लिए खुद को परिश्रम करना पड़ता है। बिना परिश्रम के अपने आप उसके मुख में शिकार प्रवेश नहीं करता कि मुझे खा लो, ऐसे कौन आएगा, उसको भी प्रयास करना पड़ता है। इसलिए मित्रों, आपको मेहनत करनी है और मेहनत भी सही दिशा में करनी है, ईमानदारी से करनी है। इसलिए मित्रों, अभी भी आपके पास समय है। यदि आपने अब तक भी तैयारी नहीं की है तो अभी भी आपके पास पर्याप्त समय है, आप अभी भी तैयारी कर सकते हो और अच्छे नंबरों के साथ में सफलता प्राप्त कर सकते हो। दोस्तों, आगे जो भी आपका मार्ग रहेगा, आपकी मंजिल में जो भी समस्याएं आ सकती हैं, उन सब के बारे में आपको हम यहाँ लेकर आएंगे जानकारी, उन सब से रिलेटेड चर्चा यहाँ पर की जाएगी। इसलिए चैनल से आप जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे से आगे स्टेप बाय स्टेप आपको सारी नॉलेज यहाँ पर मिलती रहेगी। मित्रों, आज की क्लास में हम आपको व्यंजन संधि के अंतर्गत एक नई संधि बताने वाले हैं और संधि का नाम है अनुस्वार परसवर्ण संधि। तो चलिए अगला टॉपिक लिखें। संधि का नाम रहेगा मित्रों, सभी नोट करेंगे, संधि का नाम लिखेंगे अनुस्वार पर सवर्ण, अनुस्वार पर सवर्ण संधि। ये हमारे संधि का नाम है, ठीक है। इस संधि को हम परसवर्ण संधि भी कह सकते हैं, परसवर्ण संधि भी इसका नाम आपको मिल सकता है। अनुस्वार पर सवर्ण संधि।
तो ये है दोस्तों हमारी अनुस्वार पर सवर्ण संधि, ठीक है। अब देखिए इसमें नाम से भी पता चल रहा होगा हमें कि अनुस्वार नाम आ रहा है और एक परसवर्ण नाम आ रहा है। मैं दोनों को बता दूंगा। देखिए अनुस्वार संधि तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है, और एक नाम आ रहा है परसवर्ण। देखिए ये दो नाम आपके सामने आ रहे हैं, मैं इनको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि संधि स्पष्ट हो जाएगी, फिर कोई भी प्रॉब्लम आपके लिए नहीं आएगी। देखिए अनुस्वार तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अनुस्वार संधि में हमने दो सूत्र आपको मोस्टली बताए थे, मेन सूत्र। एक तो बताया था आपको मोनुस्वार है, मोनुस्वार है, ठीक है। एक हमने बताया था नश्चा पदांतस्य झली, ये हमने आपको दो सूत्र बताए थे बच्चों। तो इस तरह से देखिए यहां पर हमने ये एक तो ये सूत्र हो गया, एक ये वाला सूत्र हो गया, दो सूत्र हमारे यहां पर हो जाते हैं। इन दोनों सूत्रों को आपको पढ़ना है, समझना है, क्योंकि इन सूत्रों को जब तक आप नहीं समझोगे तब तक ये वाली संधि आपकी समझ में नहीं आएगी, क्योंकि ये इन्हीं पर डिपेंड है संधि। तो इसमें मनुस्वार से जो हमने अनुस्वार कार्य बताया था वो कहां पर होता है? वो होता है पदांत की स्थिति में। कहां पर होता है? पदांत की स्थिति में, ठीक है। ये तो होता है मौनुस्वार से, एक नंबर। इसके बाद में हमने नश्चा पदांतस्य झली से जो बताया था वो बताया था अपदांत की स्थिति में। कहां बताया था? अपदांत की स्थिति में, ठीक है। ये दोनों बात आपको यहां पर भी समझनी होंगी, मैं बताऊंगा आगे आगे जैसे जैसे हम अर्थ समझेंगे, ठीक है। तो इसमें देखिए अनुस्वार आप समझ गए होंगे कि अनुस्वार संधि में जो नियम आपने पढ़ा था वो का वही नियम यहां भी लगेगा। यानी अनुस्वार संधि का जो हम काम कर चुके हैं उसके आगे काम होगा इस संधि में। अनुस्वार संधि तक तो आप समझ गए कि भाई अनुस्वार हम कैसे करते हैं, ठीक है। उसके बाद में आगे जो काम होगा वो इस वाली संधि में होगा, उसको कहेंगे हम परसवर्ण संधि। अब देखो दू, दूसरा वाला जो शब्द है हमारा वो है परसवर्ण। तो परसवर्ण का मतलब होता है कि पर में जैसा है उसके जैसा हो जाएगा, पर में जिस तरह का वर्ण है उसके जैसा सवर्णी हो जाएगा। या फिर आप यूं समझ सकते हैं कि पर में जो वर्ण है उसका पंचम वर्ण हो जाएगा, किसकी जगह? अनुस्वार की जगह। ये आपका इस संधि में काम होगा। अब इसका मैं सूत्र समझाता हूं आपको, उससे और स्पष्ट हो जाएगा, ठीक है। ये तो नाम हो गया, नाम के बारे में हमने जानकारी अभी दी आपको। सूत्र लिखें इसका, सूत्र है अनुस्वारस्य यई परसवर्ण है। ये हमारा सूत्र है बच्चों, आप देख लें सभी। अनुस्वार अनुस्वारस्य यई पर सवर्ण है। ये हमारा क्या है? सूत्र है। आप सभी सूत्र नोट करेंगे। अनुस्वारस्य यई पर सवर्ण। देखिए, अनुस्वारस्य यई पर सवर्ण है। देखिए, इसमें आ रहा है अनुस्वार, फिर आ रहा है यई और आ रहा है पर सवर्ण। तो अनुस्वार बता दिया, पर सवर्ण बता दिया। अब एक नया आया इसमें शब्द यय। यय प्रत्याहार है बच्चों। यय क्या है? प्रत्याहार है। तो यय क्या होता है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं। श स, देखो श श स, ये तीन प्रकार के श हैं, ठीक है। श श स ह, इनको छोड़कर, इनको छोड़कर सभी व्यंजन, देखिए इनको छोड़ करके सारे के सारे जो व्यंजन हैं उनको क्या कहेंगे हम? यय कहेंगे। ये बात आपको समझनी है इसमें। मान लो इसमें पूछे कि भाई यय क्या है, तो आपको बताना है कि इसके अंदर जो वर्ण है आपके चार, श श श ह, इनको छोड़ करके जितने भी व्यंजन हैं हमारे वो सारे के सारे यय के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अब इस सूत्र का मैं अर्थ समझाता हूं, सुनिए। सूत्र का अर्थ है कि अनुस्वार के बाद, देखिए अनुस्वार के बाद में यय पर हो तो, यय पर में हो तो अनुस्वार के स्थान पर पर सवर्ण हो जाता है, पर सवर्ण कार्य होता है, ऐसे ये इसका अर्थ है। अनुस्वार के बाद में यय पर हो तो, यय का मतलब यय के अंदर जो वर्ण आते हैं उनमें से कोई भी वर्ण यदि हो तो इस अनुस्वार की जगह पर सवर्ण कर देना है। अभी शायद नहीं समझ में आया होगा, मैं इसको और सरल करता हूं। देखिए यय का मतलब हमने कहा कि भाई इनको छोड़कर के सारे व्यंजन, जैसे मान लो कि हमने ले लिया के, यहां पर आ गया के, ठीक है, यह आ गया चे। अब यहां पर के आ गया तो आपको यहां इधर अनुस्वार मिलेगा, ठीक है, इधर क्या मिलेगा? अनुस्वार। तो आपको क्या करना है, उस अनुस्वार को हटाना है। उस अनुस्वार को हटा करके आपको पर सवर्ण करना है। मतलब इधर जो वर्ण बैठा होगा यहां पर, उस वर्ण का पंचम करना है, आपको पांच नंबर का वर्ण कर देना है और अनुस्वार को हटा देना है। ये इसका मतलब है। मैं उदाहरण समझाता हूं, उससे और अच्छे समझ में आएगा। जैसे एक उदाहरण है शाम धन तय है। देखिए आप सब ढंग से देखना। अब यहां पर मैं आ रहा है, इधर आपका ते आ रहा है। हमने अनुस्वार संधि में पढ़ाया था कि इस म के बाद में यदि व्यंजन आता है तो आपको मैं की जगह अनुस्वार कर लेना होता है। ये हमने आपको पढ़ा दिया है। अब यहां पर वो नियम लगेगा तो इस तरह से बन जाएगा, शाम और तह बनेगा। अब इसके आगे जो काम होगा वो काम इस वाले सूत्र से होगा।
ठीक है, तो अब ये वाला सूत्र ये कह रहा है कि अनुस्वार के बाद में यदि यय हो, अनुस्वार मिल गया हमें ये, इसके बाद में यय हो, यय का मतलब है श श श ह को छोड़ करके सारे व्यंजन, तो इसमें तय आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आपको क्या करना है, अनुस्वार की जगह पर सवर्ण करना है, तो इस तय का पंचम करना होगा, पांचवें नंबर का वर्ण कर देंगे तय का इस अनुस्वार की जगह, और तय तो यूं की तो ही रहेगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं करना है, केवल आपको तय के हिसाब से अनुस्वार की जगह पंचम वर्ण करना है। तो यहां पर बन जाएगा, देखो ऐसे, इस अनुस्वार की जगह हमने न कर दिया और आगे आपका ये है तय है। अब इसको मिलाएंगे तो बन जाएगा शांत है। इस तरह से बनता है ये। अब आप समझ गए होंगे। अब इसी तरह से आप बहुत सारे उदाहरण बना सकते हैं, ये ही सिस्टम रहेगा, समझने का तरीका यही है, ठीक है ना। अब आपको एक बात और बता देते हैं, इसमें जो काम होगा वो दो कंडीशन में होगा, एक तो होगा पदांत में और एक होगा अपदांत में, ठीक है। अपदांत में जो काम होगा वो तो होगा नित्य, और पदांत की स्थिति में जो काम होगा वो होगा आपका विकल्प से। विकल्प से मतलब होगा यानी दो रूप बनेंगे वहां पर, एक बार होगा एक बार नहीं होगा, ठीक है ना। ऐसे आपको समझना, मैं दोनों तरह के उदाहरण आपको समझा दूंगा, ठीक है। इसको मैं एक बार मिटा रहा हूं, आप लिख लो इसको, ठीक है ना। देखिए मैंने आपको अनुस्वार संधि के अंदर भी जो दो सूत्र बताए थे उनमें भी ये बात बताई थी कि एक सूत्र तो उसमें पदांत में काम करता है मनुस्वार तो, और नश्चय पदांत से जली अपदांत में करता है, मतलब बीच में करता है। सेम स्थिति यहां पर भी होगी, ठीक है। तो मैंने ये कहा कि भाई पदांत में कार्य होगा और अपदांत में भी होगा। अब ध्यान ये देना है आपको कि कैसे होगा। पदांत यदि है तो पदांत के अंदर जो काम होगा, मैं यहां लिख देता हूं इसको वापस, पदांत के अंदर कार्य विकल्प से होगा, ये ध्यान से सुन लेना, विकल्प से होगा। और अपदांत में आपको नित्य काम करना है, नित्य कार्य होगा, मतलब सिर्फ एक ही रूप बनेगा और यहां पर आपके दो रूप बनेंगे। यह अंतर है पदांत और अपदांत में। पदांत का मतलब है पद के लास्ट में जब आपको मिलेगा ये वाला अनुस्वार में, ठीक है, मैं या अनुस्वार का जो रूप बनता है वो कंडीशन यदि आपको पद के अंत में मिलेगी तो उसको पदांत कहेंगे, वहां विकल्प से करना है, दो रूप बनेंगे, और अपदांत रहेगा तो वहां पर एक ही रूप बनाना है। मैं दोनों तरह के उदाहरण बता दूंगा जिससे आपको समझ में आ जाएगा। मैं एक उदाहरण दोनों तरह का समझाता हूं, फिर उसके बाद में मैं और उदाहरण बताऊंगा। देखिए हम यहां पर आपको सबसे पहले बताते हैं अपदांत का उदाहरण। देखिए मैं यहां दो जगह बांट देता हूं जैसे आपको समझ में आ जाएगा। इधर तो मैं बता रहा हूं अपदांत, देखना अभी अपदांत का उदाहरण कैसा होता है, और इधर मैं बताऊंगा पदांत का उदाहरण कैसा होता है, तभी तो समझ में आएगा आपको कि भाई पदांत कैसा होता है और अपदांत कैसा होता है। तो यहां पर देखिए, जैसे मान लो हम लिखते हैं दिनाम, ठीक है, और के है, ठीक है, दिनाम और के है। अब यहां पर जो हम काम करेंगे ये अपदांत का कार्य है, क्योंकि ये पद का अंत नहीं है, ये पदांत, ये पूरा पद नहीं है, ठीक है, बात को समझना। अब देखो यहां पर ये अपदांत का कार्य कहलाएगा, तो यहां पर हम क्या करेंगे, मैं है आगे व्यंजन है तो मैं का अनुस्वार कर लेंगे, तो हमारी कंडीशन ऐसे हो जाएगी, दिनाम और के है। अब इसके बाद में आप ये वाले सूत्र को लगाएंगे, यहां पर अनुस्वार के बाद में यदि यहां पर यह मिले तो यह में हमने कहा कि श श श ह को छोड़कर सारे व्यंजन आ जाते हैं, तो आपको इधर वाला जो वर्ण है उस वाले वर्ण का पांचवें नंबर का वर्ण करना है, किसकी जगह, अनुस्वार को हटा करके। तो यहां पर आप क का पांचवें नंबर का वर्ण करेंगे और अनुस्वार को हटा देंगे, तो आप लिखेंगे ऐसे, देखो दिना और अनुस्वार की जगह हम क्या कर देंगे, क का पंचम, क ख ग ग ङ, इस तरीका से होगा ये, और क आप ऐसे लिख देंगे, ये इस तरह से आप लिखेंगे, ये एकदम करेक्ट है, ठीक है। ये अब मान लो आप इस तरह से लिखते हैं, मान लो, तो वो व्याकरण के हिसाब से ठीक नहीं है, ठीक है, ऐसा हम लिखते हैं सब, लेकिन व्याकरण के हिसाब से ये बन रहा है शुद्ध, इसको कहते हैं अपदांत। बात को समझना। अब हम यहां पर एक यहां पदांत वाला लिखते हैं, पदांत में यदि होगा तो वहां पर क्या अंतर आएगा, वहां पर विकल्प से रूप बनेगा। क्या बनेगा, विकल्प से रूप बनेगा। ये आपको यहां पर बात समझनी है। मैं दोनों का उदाहरण बताऊंगा तो आपके क्लियर हो जाएगी बात, ठीक है। तो यहां मैं एक उदाहरण लिख रहा हूं, जैसे कि त्वम धन करोषि, ठीक है। अब देखो यहां पर हमने उदाहरण लिखा है त्वम धन करोषि। ये देखिए बच्चों पदांत की स्थिति है, ये हमारा पूरा एक पद है, ये हमारा पूरा एक पद है। तो यहां पर जो त्वम है ये पूरा का पूरा एक पद है, एक सार्थक शब्द है, पद का मतलब है ये, ठीक। अब यहां पर जो हमें काम करना होगा वो पदांत वाला कार्य कहलाएगा। तो आप यहां देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, तो हमने कहा कि वह पदांत का कार्य जब होगा, ठीक है, और इस वाले सूत्र से आप काम करोगे तो विकल्प से होगा, मतलब एक बार होगा एक बार नहीं होगा, तो दो रूप बन जाएंगे आपके। अब यहां देखो मैं आ रहा है, मैं के आगे आपका के मिल रहा है, व्यंजन आ गया, तो मैं को आप अनुस्वार में बदल देंगे, आप ऐसे लिखेंगे तो हम करोशी, देखो, ठीक है। अब इसके बाद में ये वाला सूत्र लगेगा तो अनुस्वार को आप कै की, कै के हिसाब से पंचम कर लेंगे, तो देखो ऐसे बनेगा, फिर ऐसे त्वं करोषि, ऐसे इस तरह से बनेगा ये बच्चों, त्वं करोषि ऐसे बनेगा। और एक बार नहीं करोगे तब आपका ये वाला रूप बनेगा त्वं करोषि, ऐसे। तो ऐसे करके दो रूप बनेंगे, एक तो ये वाला रूप बनेगा और एक ये वाला, ये दो रूप आपके बन चुके हैं। तो पदांत में तो दो रूप बनेंगे और अपदांत में सिर्फ एक ही रूप बनेगा, ये आपको समझना है। बहुत ज्यादा कठिन इसमें कुछ भी नहीं है। अनुस्वार संधि यदि आपको समझ में आती है तो ये आराम से समझ में आ जाएगी, ठीक है। अब मैं इसके आपको कुछ उदाहरण समझाता हूं दोनों तरह के, जिससे कि आपको दिक्कत नहीं आएगी, समझ में आराम से आ जाएगा। चलिए उदाहरण देखते हैं। तो देखिए बच्चों, ये हमने आपको उदाहरण बताए हैं कुछ, यहां पर दोनों तरह के उदाहरण मैंने आपके सामने रखे हैं। यहां पर कुछ उदाहरण अपदांत के हैं और कुछ उदाहरण आपके पदांत वाले हैं। दोनों को हम समझेंगे तभी जाकर के ये हमारा सूत्र क्लियर हो पाएगा और ये संधि आपको समझ में आ जाएगी। देखो, सबसे पहले अपदांत की हम बात करते हैं। हमने इस वाले सूत्र का अर्थ आपको बता दिया है कि अनुस्वार के बाद में यय देखना है, अनुस्वार देखना है और इधर यय देखना है। यय में मैंने बताया श श श ह को छोड़कर के सारे व्यंजन आपके यय प्रत्याहार में आते हैं, यानी कि यय होते हैं। अब देखो यहां पर आपको मैं मिल रहा है और इधर क्या मिल रहा है, तो आप इसको क्या करेंगे, अनुस्वार कार्य करेंगे। इन सब जगह पर सबसे पहले आप अनुस्वार कार्य करेंगे। अनुस्वार संधि हम पढ़ चुके हैं, तो अनुस्वार संधि का जो कार्य है वो आप जानते हैं। अनुस्वार के बाद में ये वाला सूत्र काम करेगा, इस बात को समझ लेना। अनुस्वार संधि का जो काम है, ठीक है, उस काम के बाद में जो काम होगा वो इस सूत्र से होगा, उसका नाम रहेगा अनुस्वार पर सवर्ण संधि कार्य, ठीक है ना। ऐसे इसी तरह इसका नाम रखा गया ये इस काम के हिसाब से ही। तो यहां पर आप क्या करेंगे, इस म की जगह आपका क्या हो जाएगा, अनुस्वार हो जाएगा, तो ऐसे बन जाएगा, देखो ये शम बन जाएगा। अब आगे क्या है, कर है, मैं एक समझा रहा हूं फिर मैं डायरेक्ट लिखता चल, चलूंगा। अब यहां पर हमने इस तरह बना लिया। अब हमने कहा कि बाद में जो आपको मिलेगा उस बाद वाले का पंचम करना है, ऐसे यहां पर इसका पंचम करेंगे किसकी जगह, अनुस्वार की जगह। तो आप इस क का पंचम कर लेंगे, तो आप क का पंचम करेंगे तो कैसे करेंगे, देखो देखो ऐसे करेंगे आप, ये हमारा पंचम है, इस तरह से पंचम होता है, तो बनेगा शंकर है, इस तरह से बनेगा वो। बात को समझ गए। ऐसे आपका यहां पर दम है और डित है, तो यहां पर इस इसकी जगह आप डे के हिसाब से पंचम करो, टे ठे डे डे ण, तो यहां पर बन जाएगा आपका दंडित है, इस तरह से बन जाएगा दंडित है। समझ में नहीं आया तो आप पूछ सकते हैं कैसे बन रहा है। इधर आपका चिन्ह है और ता है, तो यहां पर आपका बन जाएगा ते की हिसाब से ते थे दे दे ने, तो यहां बन जाएगा आपका चिन्ह ता, ठीक है। ऐसे यहां पर गम है और इधर गा है, तो मैं है अनुस्वार हो जाएगा और ग के हिसाब से पंचम होगा, क ख ग ग ङ, तो यहां बन जाएगा आपका इस तरह से गंगा, ऐसे बन जाएगा। ऐसे ही आपका खन है और डे है, तो डे के हिसाब से बन जाएगा आपका, देखो ट ठ ड ड ण, तो बन जाएगा इस तरह से खंड है, ऐसे बन जाएगा ये खंड है। तो ये जितने भी उदाहरण हमने बताए हैं ये अपदांत वाले हैं, इसमें और भी आप बना सकते हो, बहुत सारे उदाहरण और भी आपके बन सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इधर देखें, ये आपके पदांत वाले उदाहरण हैं।
ये दोनों मैंने समझाने की दृष्टि से बताए, ये मिक्सअप में कैसे भी आ सकते हैं, ठीक है। ध्यान ये रखना है कि ऐसे आएंगे तो इनमें दो रूप बनेंगे और ऐसे आएगा तो एक ही बनेगा। अब यहां पर सम है, ठीक है, ये पद हो गया और ये आपका मुखम है, तो यहां पर ये पद के अंत में कार्य होगा, पद के अंत में ये मैं है, तो यहां पर इस मैं का अनुस्वार होगा, ठीक है, और फिर इस म के हिसाब से पंचम होगा। तो मैं का पंचम क्या होता है? पे फे बे भे मैं, मैं का, मैं की जो लाइन है वो पे की लाइन में आता है, तो पे फे बे भे मैं, मैं होगा, तो इसकी जगह मैं ही होगा। तो यहां पर बन जाएगा आपका, कैसे बनेगा? सम मुखम, ऐसे बनेगा सम्मुखम, ठीक है, सम्मुखम। और एक बार नहीं होगा तो आपका बनेगा ऐसे सममुखम, इस तरह से बनेगा। ये दो रूप बनेंगे आपके। देखो, एक तो बन रहा है सममुखम और एक बन रहा है आपका सम्मुखम, तो ऐसे करके दो रूप आपके सामने बन रहे हैं। तो इससे स्पष्ट हो रहा है कि किस तरह से हम इसको बना सकते हैं। तो इस तरह से बच्चों हमने आपको बता दिया कि दो रूप आपके इस तरह से बनेंगे। यहाँ पर सन्मुखम और इधर सम्मुखम, दो बन गए आपके। ऐसे आप और बना लो सबको। ऐसे यहाँ पर सम है और गच्छति है, तो यहाँ पर सेम स्थिति रहेगी। यहाँ पर भी आप बना लेंगे तो ग के हिसाब से आप पंचम करेंगे, क ख ग ग ङ, तो इसका कैसे बनाएंगे? ऐसे बनाएंगे आप, देखो ऐसे संगच्छति, इस तरह से बनेगा इसका। और एक बार आपका बनेगा, इसको अनुस्वार कर देंगे, ठीक है, वो ऐसे बनेगा सम गच्छति, ऐसे, थोड़ा जगह की कमी है, संगच्छति, इस तरह से बनेगा ये, ठीक है। अब यहां पर समगति है तो यहां पर संगति ऐसे बन जाएगा, और एक बार संगति इस तरह से बन जाएगा, संगति। अब आप बाकी को बना सकते हो खुद ही, जैसे यह लास्ट, ये तो मैंने बता ही दिया, इसको मैं बता देता हूं क्योंकि मैं पहले बता चुका हूं। ये धर्मम चरह, तो यहां पर क्या बनेगा देखो, ये च के हिसाब से बनेगा, च छ ज ज य, तो ऐसे बनेगा धर्मंचर, ऐसे, ये पंचम हो गया हमारा। और एक बार बनेगा आपका ऐसे धर्मम चर, ऐसे बनेगा। तो दो रूप बनेंगे इसमें। तो ऐसे उदाहरण आएंगे तो उसमें दो रूप बनेंगे, और इस तरह के उदाहरण आएंगे तो सिर्फ उसमें एक ही रूप बनेगा। यही हमारी अनुस्वार परसवर्ण संधि है। तो अब आप समझ गए होंगे अनुस्वार परसवर्ण संधि के अंदर किस तरह से कार्य होता है, ठीक है बच्चों। तो आपको इसमें किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, ठीक है ना। इसमें कोई आपको समस्या है तो आप पूछ सकते हैं, और कोई भी आपका सवाल है, कोई डाउट रहता है तो आप पूछा करें, आप पूछते नहीं हैं इसलिए हमें लगता है कि आपको सब कुछ समझ में आ रहा है, ठीक है ना। और या फिर ऐसा भी हो हो सकता है कि भाई आपको समझ में नहीं आ रहा है, दोनों स्थितियां बनती हैं, इसलिए आप पूछें, प्रॉब्लम आती है तो, जिससे कि समाधान हो जाए। तो आज की हमारी संधि कंप्लीट हो जाती है। इसमें शायद एक संधि और हम बताएंगे, उसके बाद में हमारी व्यंजन व्यंजन संधि कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है बच्चों। तो कैसी लगी आप जरूर बताना, और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि आपको जितनी भी हमारी वीडियोज हैं उनका नोटिफिकेशन तभी मिल पाएगा, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद सबके लिए। जय तु भारतम, जय तु संस्कृतम, नमस्कार।